Royal Enfield 500 cc बेच के मैंने KTM 390 Adventure लिया। क्यों लिया, आज हम इसी के ऊपर बात करने वाले हैं। और कई लोगों के सवाल आ रहे थे कि भाई आपने इतनी अच्छी बाइक KTM ये Royal Enfield 500 cc आपने बेच क्यों दी। तो देखिए, Royal Enfield 500 cc के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये एक लगभग छः साल पुरानी बाइक है मेरी। मतलब जब ये लॉन्च हुआ था तो लॉन्च की जो समझ लीजिए जो फर्स्ट डिलीवरी थी नोएडा में, वो मैंने ही ली थी, ठीक है। और इस बाइक के साथ मतलब कि मैं बहुत ही ज़्यादा इमोशनली जुड़ा हुआ भी था और इससे मैंने कई मतलब ऐसी ऐसी जगह गया जहाँ पर जाना बिल्कुल इम्पॉसिबल था। 500 सीसी जैसा आप जानते हैं, ये बहुत ही मतलब भारी बाइक में से काउंट होती है। मतलब जब मैंने इसमें एसेसरीज लगा दिया तो ये और ज़्यादा भारी हो गई। लगभग दो सौ सत्तर किलो या 300 किलो के आसपास का कुल इसका वेट है और अच्छा खासा हेवी बाइक है। और क्योंकि मैं, मैंने इसमें एसेसरीज़ इतना ज़्यादा लगा दिया था जिससे के कारण ये और ज़्यादा हेवी हो गया था। मतलब आगे के लेग गार्ड्स तो थे ही, वो भी मैंने काफ़ी हेवी वाले लगाए थे। उसके बाद जो साइड कैरियर है, जो सामान लेके जाने के लिए जो यूज़ होता है, वो अपने आप में बहुत ज़्यादा भारी है। मतलब वो सबसे ज़्यादा मतलब कि जो मतलब प्रॉब्लम जो क्रिएट कर रहा था वो वही कर रहा था, क्योंकि उसका वेट अच्छा खासा होता है और उसके ऊपर अगर मैंने बैग रख दिया तो वो फिर उसका वेट और ज़्यादा बढ़ जाता है। अब पूछेंगे कि ठीक है, तो आप पीछे वाला एक जो सिंगल बैग है वो क्यों नहीं रख लेते थे? देखिए, सिंगल बैग मैंने रखने की कोशिश की। जो मेरी मैं पहली राइड जो थी वो दिल्ली टू शिमला मैंने ट्रैवल किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो वो जाकर सीरीज ज़रूर देख लीजिएगा। उसमें मैंने पीछे बाइक, वो पीछे उस बंजी कॉर्ड से उसको सिंगल बैग को बांधा। वो जब भी मैं बांधता वो एक तरफ की तरफ भाग जाता। अगर मतलब समझ लीजिए जब भी मैं उसको बांधूँ पूरा दम लगा के बांधे, क्योंकि जो सीट है ना रॉयल एनफील्ड का पीछे वाला वो थोड़ा सा कर्व है। अब उस पर बैग बिल्कुल टिकता ही नहीं है, चाहे मैं ऐसे स्ट्रेट रख लूँ चाहे मैं चौड़ाई में रख लूँ, वो नहीं टिकता है। लास्ट में मुझे मेरे फ्रेंड पे के बाइक पर उसे बांधनी पड़ी और तभी मैं ट्रैवल कर पाया, क्योंकि हर 2-3 किलोमीटर के बाद वो एक साइड तरफ चला जाता। तो एक चीज़ तो ये थी कि मैं चाहता उसका सीट चेंज कराता, थोड़ी सी चौड़ी वाली सीट लगाता और खर्चा करना पड़ता उसके ऊपर, और फिर ट्रैवल करता। अब दूसरा ऑप्शन मेरे पास ये था कि मैं सैडल बैग रख लूँ दोनों तरफ का और फिर मैं ट्रैवल करूँ। अब क्या हो रहा था, जो मेजर प्रॉब्लम था कि जब भी मुझे ट्रैवल करना पड़ता, मुझे कहीं भी जाना पड़ा, छोटे ट्रिप के लिए भी जाना पड़ता, तो मुझे ना सैडल बैग ही लेके जाना पड़ता, क्योंकि पीछे और कोई बैग रख ही नहीं पाता मैं। और मेरी आदत ये नहीं है कि मैं कंधे पर बैग टांग के और तब एक लंबी लंबी जर्नी जो कि पूरे दिन ट्रैवल करना है उसमें आप कंधे पे बैग लेके ट्रैवल नहीं कर सकते हैं। आपके हाथ बिल्कुल खुले हुए रहने चाहिए, क्योंकि बाइक कभी भी किधर भी टर्न ले सकती है। तो इसलिए मैंने कोशिश अक्सर यही की कि सैडल बैग ही यूज़ करूं और वो ज़्यादा अच्छा भी लगता है और फोटोग्राफ्स वगैरह भी अगर आपको क्लिक करना पड़ेगा पहाड़ों में तो वो बहुत ही अच्छे फोटोग्राफ्स उसके आते हैं।
तो मैंने उस हिसाब से वो बाइक मैंने ली थी। अब क्या हो गया कि जब मैं इस, इस बाइक से मैं बता दूं, लेह लद्दाख मैंने ना जाने करीबन आठ से दस बार कर चुका इस बाइक से। जंस्कार जो कि सबसे सबसे ज़्यादा टफेस्ट रूट माना जाता है, रूट है वो, और वो मैंने कर लिया इसी बाइक से। और जब लास्ट जब मैं ट्रैवल कर रहा था, का, कारगिल गया था, कारगिल से मैं गया था रंगदुम। उसमें इस मतलब कि मैं अक्सर बाइक में पूरा खर्चा करता हूँ, कोई दिक्कत नहीं होती है। थोड़ा सा जो कीचड़ कीचड़ वाला जो पैच था ना, मैं उसमें राइड कर रहा था और बहुत ज़्यादा मतलब कि जो बर्फ़ का जो पानी था ना वो पिघल रहा था और उसमें ये बाइक बार बार फंस रही थी। मतलब थोड़े सा भी पानी आता था या कीचड़ आता था, उसमें बिल्कुल ये बाइक बिल्कुल परफॉर्म नहीं कर रही थी। और वो जो राइड थी वो बिल्कुल ही समझ लीजिए एक तरह से आ, मैं मुझे आधे में से ही लौट के आना पड़ा। बाकी लोग गए लेकिन मैं उस बाइक को लेके आगे तक जा भी नहीं पाया क्योंकि दो बार तो वो गिर गई थी। ठीक है, मैं इतना ज़्यादा लंबा हूँ फिर भी वो बाइक ना बिल्कुल संभाल नहीं रही थी क्योंकि इतना ज़्यादा कीचड़ था। अब कई सारे प्रॉब्लम्स इसके साथ आ, आ रहा था। लगभग मैं इस बाइक को सत्तर हज़ार किलोमीटर में चला चुका था और सत्तर हज़ार चलाने के बाद भी मैंने इसको बिल्कुल बहुत ही अच्छे से रखा हुआ था, बहुत मेंटेन करके रखा था। फिर मैंने जब उस राइड से मैं लौट के आया तो उसमें मेरा थोड़ा सा एंकल ना फ्रैक्चर किया हुआ था क्योंकि वहाँ गिरने के कारण। फिर मुझे और एक तो वो रीज़न था, दूसरा एक रीज़न और हुआ जब मैं जंस्कार कर रहा था। जंस्कार में एक स्लोप आता है जिसमें बिल्कुल रोड ना इस तरह से है और उसमें बाइक को चढ़ाने में मुझे बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आई। और उस आपको बता दूं, रॉयल एनफील्ड जितना हेवी बाइक देता है उसके हिसाब से उसकी ब्रेकिंग सिस्टम उतनी ही ज़्यादा गंदी है, बिल्कुल ही बेकार, बिल्कुल ही वर्स्ट उसका बिल्कुल ब्रेकिंग सिस्टम होता है। और ख़ास करके क्लासिक का, अगर आपने 80-100 के स्पीड पर हो अपने रॉयल एनफील्ड बाइक का और आपने इमीडिएट ब्रेक मारने की कोशिश की, चाहे तो पहले तो बाइक वो बिल्कुल डोल जाएगी, पीछे पूरा स्केट करेगा वो, और उसके बाद आप पक्का जाके कहीं ना कहीं आप ठोक डालोगे। ब्रेकिंग सिस्टम बहुत ही ज़्यादा बेकार है उसकी। एक मेजर रीज़न था जिसके कारण मुझे वो बाइक बेचनी थी। एक और रीज़न था कि अगर आप ना रोड पर आप चल रहे हो तो आप अगर कोई गड्ढा आता है ना, वो बाइक इतनी ज़्यादा हेवी थी कि वो आप अगर गड्ढा आए तो आप साइड से कट के नहीं जा पाओगे। आपको मजबूरी है कि वो ना इतना ज़्यादा हेवी है कि वो आपको उस गड्ढे से ही निकाल के लेके जानी पड़ेगी।
तो ये लॉन्ग रूट के हिसाब से अगर मैं बोलूँ या फिर ऑफ रोडिंग के हिसाब से बोलूँ तो कहीं से भी फिट नहीं बैठ रही थी मेरे लिए। और मुझे तब मुझे लगा कि इस बाइक को निकाल देना ही मेरे लिए ठीक रहेगा और वही फिर मैंने किया। और फिर बहुत सोचने के बाद फिर मैंने ये बाइक बेची और KTM 390 Adventure ली। इसमें मैं लेने के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस थे, चाहे तो मैं BMW की जो सीरीज़ जो सबसे स्टार्टिंग वाली आती है 3010 ऐसे कुछ नंबर है वो ले लेता, या फिर मैं KTM 390 Adventure लेता। दोनों में मैंने कंपेयर किया तो BMW जो थी वो कहीं से वर्थ वाइल नहीं है। जि, जिस प्राइसिंग पर वो जो फीचर्स ऑफर कर रहे हैं वो कहीं से वो वर्थ वाइल नहीं है। बिल्कुल नॉर्मल बाइक है, बस एक BMW का उस पर ब्रांड का नेम लगा हुआ है, जस्ट because इसकी प्राइसिंग इतनी ज़्यादा हाई है, लगभग चार लाख के आसपास पड़ जाती है ऑन रोड। और सेम अगर मैं KTM 390 Adventure के बारे में बात करूं तो वो फुल्ली मतलब लोडेड बाइक है। और दूसरी रीज़न एक और मैंने जो नोटिस किया कि अगर BMW की बाइक आपकी अगर ख़राब होती है, आप लेह लद्दाख जा रहे हो या फिर आपका कहीं आप ट्रैवल कर रहे हो पहाड़ों में और आपको ख़राब होता है, तो आपको चाहे तो चंडीगढ़ जाना पड़ेगा वो फिर या फिर आपको दिल्ली वापस आना पड़ेगा, उसके कोई और सर्विस सेंटर नहीं है। और BMW को हाथ लगाने से पहले लोग दस बार सोचेंगे कि भाई BMW है, इसको हाथ लगाऊं या ना लगाऊं, या लगा खोल भी दिया तो वो दोबारा फिट होगा या नहीं होगा। अब KTM में फिर मैं देखने लगा क्योंकि इस, इसका बजाज के साथ टाई अप है और बजाज के साथ टाई अप था तो मैंने बोला कि चलो ठीक है तो फिर तो। और ये मुझे नेपाल में भी मिल गया था इसका शोरूम, मतलब नेपाल के बिल्कुल मुक्तिनाथ में जब जा रहा था उसमें भी बजाज का शोरूम मिला, जहाँ पर मैं अगर कुछ प्रॉब्लम होता तो मैं वहाँ पर ठीक करा सकता था। एक तो वो था। दूसरा मैंने देखा कि लेह में भी इसका आउटलेट है, तो वहाँ अगर कोई प्रॉब्लम होता तो मैं वहाँ भी सॉल्व करा सकता हूँ, मुझे टंगवा के दिल्ली लेके आने की ज़रूरत नहीं है। तो कुल मिला के जो इसके सर्विस सेंटर थे ये बहुत सारे थे। और परफॉर्मेंस में मैं बोलूँगा KTM 390 Adventure बहुत ही बढ़िया है। अभी जो मेरी लास्ट ट्रिप थी नेपाल की, जो मैंने सितंबर में किया था, और भाई वो दस दिनों में इस बाइक ने क्या परफॉर्म किया है, मतलब मुझे लगा ना कि जो मेरे चार लाख हैं जो मैंने लगाए हैं इस बाइक के पीछे, पैसा वसूल बाइक है। एक बार भी बाइक धोखा नहीं दिया। आपको बता दूं, रात का एक टाइम ऐसा था जब मेरे को ना ऊपर जाना पड़ा पहाड़ों में, और वापस क्योंकि वहाँ पर होम स्टे नहीं था और मुझे वापस लगभग तीन चार किलोमीटर जाके देख के आना था कि नीचे क्या मुझे हमें रहने के लिए कोई जगह मिल सकती है। और मेरे साथ में ग्रुप में लगभग दो लोग और थे, और जिनमें से एक लोग की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अंधेरे में मैं था बिल्कुल, मैं वापस चार किलोमीटर नीचे आया। मुझे जाने में मतलब समझ लो कि मेरे को इतना सा भी मेरे को दिमाग में नहीं था कि मेरे को कोई प्रॉब्लम, मतलब कि मुझे जाने में हिचकिचाहट हो गई कि मुझे मुझको अकेले चार किलोमीटर नीचे आना है, बिल्कुल नहीं सोचा। वापस आया, और फिर मैं वापस फिर गया भी, ठीक है। तो मतलब चार चार आठ किलोमीटर गया और फिर उनको लेके फिर वापस नीचे आया। तो समझ लीजिए ये चार बार ये सिलसिला चला और फिर हमने वहाँ पर मतलब कि होम स्टे लिया। तो ये चीज़ें जो थी ना वो मुझे सिर्फ कॉन्फिडेंस मुझे KTM 390 पे एडवेंचर, तभी मैं बोलता हूँ कि मुझे ये बाइक ना आ, और इसकी ये जो ब्रेकिंग सिस्टम है भाई वो लाजवाब है, मतलब बहुत ही बेहतरीन है। अब प्राइसिंग की बात करूँ, पाँच साल पहले मैंने ढाई लाख रुपए दे के, लगभग दो लाख तीस हज़ार रुपये दे के, मैंने एसेसरी जोड़ूंगा तो ढाई लाख के आसपास पड़ जाता है। दो लाख तीस हज़ार रुपये मैंने आज से लगभग पाँच साल पहले दे के रॉयल एनफील्ड की ये बाइक खरीदी। और आज मैंने 2023 में मैं ये बाइक बाई किया और ये मुझे चार लाख की पड़ी और ब्रेकिंग सिस्टम एक नंबर है। कई बार ऐसा मतलब ऐसा सीन हुआ कि गाय बिल्कुल क्रॉस करके बिल्कुल मेरे सामने आ गई, मैंने ब्रेक मारा है और ब्रेक ने क्या रिस्पॉन्स किया है, गाड़ी बाइक बिल्कुल वहीं के वहीं खड़ी। तो ऐसा भी सीन हुआ। और भाई मैं बोलूँगा कि पैसा वसूल बाइक है। अगर मुझे दोबारा से फिर से मुझे नई बाइक अगर ख़रीदनी हुई और छः महीने में चला चुका हूँ अच्छा खासा और बड़ा ही अच्छा रिस्पांस हुआ, तो मैं दोबारा से फिर से KTM 390 Adventure ही के लिए ही जाऊँगा, क्योंकि परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने क्यों बेचा, उसके ब्रेकिंग सिस्टम से मुझे को बहुत ज़्यादा परेशानी थी और क्या बोलूँगा भारी भी बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि जो ऑफ रोडिंग मैं करता हूँ उस ऑफ रोडिंग के हिसाब से वो बाइक नहीं थी। बाकी आज के लिए इतना रखेंगे, फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।